पत्नी, पडोसी और पित्राई, पित्राई माने कजिन चाचा के मामा के ताउ के जो लड़के होते न आप कितना भी प्रोग्रेस कर जाओ कितना भी आप आगे बढ़ जाओ लेकिन आपके कजिन जो है आप लोग उनको पाओ पड़ो, बाकि हमको पताई ये क्या है वो यही कहेंगे शिवजी ने सती से कहा कि देखो मैंने आपको बहुत मनाया लेकिन आप मानने को तयार नहीं सती ने कहा कि यदि ये भगवान है तो मैं परीक्षा करूंगी शिवजी ने कहा भगवान की जो पुरी दुनिया की परीक्षा करता है तुम उनकी परीक्षा करूंगे शिवजी ने कहा तो कराओ मैं यहां बर्गत के पेड़ के निचे बेटाओं तुम्हें जैसी परीक्षा करनी ये करो सती भगवान की परिक्षा करने निकल गई एक बहुत सुन्दर बात एक बहुत बड़ा सिधान्त रामयन में प्रकट होने जा रहा है हमारे समाज में हमारे अपने चाहे फिर पतनी हो पडोसी हो पितराई हो हमारी संस्था हो हमारे अपने लोग जब हमारी बात न माने तो ज़्यादा चिंता नहीं करनी चाहिए शिवजी ने अपने मन में सोचा कि ये कैसी पतनी है मैं दिवादी दिव महादे हो ये मेरी पतनी मैं इसको बारं बार मनाता हूँ फिर भी नहीं मान रही है कैसी पतनी कुछ दिर शिवजी ने इसा सोचा होगा लेकिन फिर अंत में शिवजी ने एक सिदान्त दे दिया शिवजी कहते हैं होई सोई जुरामरचिराखा होई सोई जुरामरचिराखा कोकरी तरक बढ़ावे इसा कोकरी तरक बढ़ावे इसा बहुत मनाने के बाद भी जब अपने स्वजन नहीं मानते हैं तो अंत में क्या सोचें होई सोई जो रामरचिराखा कोकरी तरक बढ़ावे इसा का मन में तरक क्यों करें क्यों अपना समय बरबाद करें मन में यही सोचें वही होना है जो भगवान राम चाहते हैं और भक्तो एक बात समझ लिजिए शिव जी का ये वचन है शिव जी ने कहा कि दुनिया में जो होने वाला है वो भगवान ने पहले से ही रच कर रखा है दुनिया का सबसे बड़ा बाजी गर उपर बैठा है वो बाजी खेल चुका है हमें तो किवल बस यहां से पास होना है लेकिन हम यह अहंकार लेकर गुमते के बस मैं ही कर रहा हूँ फिर मुझे जुनागड़ी याद आता है हूं करूं हूं करूं एजय ज्यानता शकटनो भार जे मुश्वानता जुनागड़ के संत नर्सिमेता कहते है छोटा सा गाउं है और उस गाउं में गृष्म की गर्मी है एक बेल गाड़ी चल रही है और बेल गाड़ी के नीचे कुता चल रहा है उस बेल गाड़ी में बहुत सारा माल सामान वजन भार रखा है और वह सारा भार दोनों बेल के कंदे पर बेल उसे खिंच कर जा रहा है लेकिन उस बेल गाड़ी के नीचे छाओं में जो कुता चल रहा है कुता सोचता है कि बस ये पूरा मेने ही उठाया है सच कहें तो उस कुते जैसी आलत मेरी और आपकी बुरा मत लगाना पहले मैंने मेरा नाम रखा है हम लोगों की हालत सकुते जैसी है सब कुछ करने कराने वाले भगवान है हम लोग बस मान बैटे हैं कि मैं कर रहा हूं करूं हूं करूं एज अज्यानता है शिव जी कहता है होई सोई जो राम रची राखा राम ने सबसे पहले रचकर रखा है इश्वर बाजी खेल चुका है गीता में कृष्ण ने क्या कहा अर्जुन तुझे कुछ नहीं करना है ये जितने भी खड़े मेंने सब को मार दिया है और पिताम भीश्म ने इस पर महर लगा दी भीश्मस्तूती हे कृष्ण दोनों सेना आमने सामने खड़ी थी और अर्जुन ने कहा सेनियर उबियोर मदियर अथमस्तापित में अच्चुत और आप दोनों सेना के बीच में अपना रत लेकर खड़े रह गए और फिर आपने अपनी द्रश्टी कृष्ण की सेना के उपर दाली कृष्ण में ने देखा कि आपने अपनी द्रश्टी से दुर्योदन की कृष्ण की सेना की आयुश्य को हर लिया आपने युद्ध के प्रतम दिन ही सारे कृष्ण को मार दिया अर्जुन ने तो केवल यश लिया मारा तो आपने है दुनिया में जो भी होना है भगवान कर चुके है तो हम क्यों तर्क करें ओई सोई जो रामरची राका एक सुत्र यदि हमारे मन की इच्छा पूर्ण हो तो भगवान की कृपा यदि हमारे मन की इच्छा पुर्ण हो तो इश्वर की क्रिपा और मन की इच्छा पुर्ण नहो तो इश्वर की इच्छा है फिर आगे एक लाइन बाकी है फिर क्या हुआ शिव जी ने सोचा कि अब सती मान नहीं रही है छोड़ो जो भगवान करेंगे फिर असक ही लगे जपना हरिनामा असक ही लगे जपना हरिनामा अनेगई सती जह प्रभो सुखदा जब पत्नी नहीं मानी तो शिव जी माला में आद धाल कर बैड़ गए शिव जी ने यह हम सब को सिखाया कि जितना हो सकता है उतना अपने स्वजनों को परिवार को समाज और संस्था को मनाओ और नहीं मानते तो इश्वर की इच्छा समझ कर हरी नाम का जाब करो यही जीवन है